अब इस रुबा के पौने चे बज रहे हैं और हम फैजरों में उठे हैं कुछ सन्राइज के यूज कैप्टिर करने और टाइम लाप दुनाने हैं अभी बहुत ही खुबसरत वावा एडंकेल कोई बंदा नहीं जाग रहा सिर्फ जानवर जाग रहे हैं और एक फैज वर्ग मैं पर अमेजिक प्यूडिफुल दे प्लेस प्यूडिफुल अव्जड़ सनलाइड अभी आ रही है मैं बता नहीं सकता आपको वह आप देखेंग अवे थाएज थाएज करत देखेंगे वो प्रॉड वो आपको वो मिस्टर फैज आगे लगाने में मज़ार है अगा नहीं आ रहा है आगे लगाने में बहुत पिश्किल है बहुत तरी सर्दी भी है बहुत तरी सर्दी याग क्यों नहीं लग रही यार क्योंके मेरे पास बी रोल्स बहुत हैं तो क्यों ना उनको अच्छे तरीके से यूटिलाइस किया जाए और मैं आपको अडंकेल के बारे में कुछ मालूमाती फराम कर दू अडंकेल आजाद कश्मीर की नीलम वैली का एक सर्थ सब्स गाउ है जो के सता समंदर से 8,389 फीट की बलंदी पे वाकिय है पिछले व्लाग में जैसे के आपने देखा ही होगा अडंकेल तक रसाई के लिए आपको केल पहुँचना पढ़ता है और फिर 50 उपे दे कर केबल कार के जरीए आप दरिया के दूसरी साइट पहुँचते है जहां से आपको खुबसरत जंगलों से होते हुए 40-50 मिन की हाइक करनी पढ़ती है और आप अडंकेल पहुँचते है हम तो वैसे अक्टूबर में गए थे मगर वहाँ जाने का सबसे बहतरीन वक्त मौसम गर्मा का है आज भी मैं कराची में बैठकर अडंकेल की फिजा की खुशबू और सुब सवेरे परेंदों और मार्मट की आवाजों को याद करके खुश होता हूँ क्या बात थी उस जगा की रूफ को सुकूम पहुचाने वाली जगा है याडंके क्यूक्के कुछ करने को नहीं था तो फैज़र मैं वाउक करने कर पड़े आग पर जलानी बाइ बलकुल फैल गया और ना कोई होटेल वाले उठेगे हमें कोई चाय उठेगे हमें कोई चाय उठेगे तो हमें सचा चलो भाई सब्सक्राइब कर देते हैं सर्दी मगर शदीद सर्दी है अभी भी आए गया स्टू थ्री होड़ा को टेंपरिचर और अभी हम जहां जाँ जाँ वाक करके हैं पूरी एक सफेज शीट बिच्छी हिल्की हिल्की जो के रात को और सबड़ी थी और फ्रीर हो चुकी है पर एक्सम्पल एड़का चुकी है कि यह बलाफा है आप लुड़ वापस जाना नहीं था, आप लुड़ा जाना नहीं था रखा भी। एक्सप्रेस हाव इट फिल्स तो भी है वाट इस रियली ब्यूटिफुल क्योंकि आटम का सीजिन है तो मतलब हमारी लग है कि तीन चार कलर उजार है और इंज येलो रेड ग्रीन इस ब्यूटिफुल पीछे साब दरग पे दाने सुन रहे हैं एंजॉय करें अपने जोन में हैं वन तिंग रिक्वेस्ट तो आल ट्रावलर्स यह भी आते हैं कि जब आप आते हैं तो इसका मतलब है नहीं कि बसकी एक स्पेसिफिक स्पॉट जैसे आप अरंग केल पे हैं तो इससे आपकी जो वेकेशन्स है वो भी मतलब आप सही तरीके से यूटलाइज करें बजाए इसके कि आप सुबह ग्यारा-बारा बज़टर अपना पूरा टाइम वेस्ट करें फिर तो फाइदा न्यू आजी वेकेशन का नो फाइदा नो फाइदा नो फाइदा नो आज का दून खता मिनी हो रहा आज का दून खता मिनी हो रहा के दिन अतना लंबा लग रहा है अभी भी खाली कि तीन वज़आ है और इसके दोरान नहा भी लिया तर्साइर भी कर लिया सो ब्हों ऐसे हैं दून के सारे गाम कर लिया आजिए वह पेहन की शाथि कर वा लिए हैं मां को भज़ कर वालिया सटल हो गया अब समय नहीं रहा तो अभी निकलें बिलाल साब और में यह भी गभी चलता है वंदा यह फिर अभी हम बद जाएंगे तरसीर अचानों से ठंड हो गई है बादल बादल आगए तो दिन में भी जाकट पहनी है मोटी आली पीछर बाइगराउंड में यह इस खिड़की से जो ना बच्चे जी भाइजयान जैसे के आप देख सकते हैं स्पाइडर मैन यहां पहुंच चुक है बिल्कुल जो है सुपर मैन बने में पता नहीं क्या नहीं देखें फुल मैजिक चल लाए 3D में अपको दुख रहें यह देखें यह देखें आप कोई कोई चोरी चकारी नहीं कोई यह यह भgebजी में पेये जाँ ले आगलाएंग benvi अगा लेको मती कहते है जाग से जाहेए जए कि भी बड़े सब्सेटर भी मेरेशा है को बड़े सीच्छ लोग मेरे चालेकों दूगा। याउ दुश इना मेरे साथ इसाओलिका यह похथु शोत। भाई आग लग चुकी है, माहौल बन चुका है, रात उरूज पर है, तीन नौजवान लॉंडे है, एक पोटेबल स्पीकर है, सी नौन है भाई झाल